Hello students, welcome back in Goodwill Educare. तो बच्चे आज हम डिस्कस करेंगे cbse class 11th में ACCOUNTANCY में क्या-क्या पढ़ना है, ACCOUNTANCY का syllabus क्या है। बहुत दिनों से आप लोग कह रहे थे कि सर पता ही नहीं चल रहा है अकाउंट्स में क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। डिफरेंट सोशल मीडिया पे आपका कमेंट सेक्शन में हम देख रहे थे, आपकी तरफ से कमेंट आ रहा था। तो चलिए आज मैं आपको बताऊंगा कि class 11th में पूरे अकाउंट्स का कंप्लीट syllabus क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, कितने मार्क्स का पेपर होगा, एक पेपर होगा कि एक से अधिक होगा, कैसा पेपर होगा, एमसीक्यू होगा कि रिटन एग्जाम होगा। प्लीज आप हमारे साथ बने रहिएगा। चलिए class 11th CBSE 2024-25 के सेशन में ACCOUNTANCY का syllabus हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले मैं आपको अपने बारे में बता दूं कि myself Chandan sir BCom and MCom qualified from BHU main campus. और बच्चे मैं पिछले 11 साल से लगातार कॉमर्स पढ़ा रहा हूं। अब तक करीब 5000 से अधिक बच्चे हमसे कॉमर्स पढ़ चुके हैं और उनमें से भी 800 से अधिक बच्चे बीएचयू और दिल्ली यूनिवर्सिटी में सिलेक्ट हो चुके हैं। यदि आप भी बीएचयू और डीयू का पार्ट बनते हैं तो इसके लिए लगातार 2 साल आपको हमसे जुड़े रहना होगा, हमसे लगातार पढ़ना होगा, हमारे वीडियो के माध्यम से या ऑफलाइन क्लासेस के माध्यम से। चलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूं syllabus के बारे में। देखो बच्चे कि cbse का जो syllabus है class 11th का, इसमें आपको 11th में 80 मार्क्स का रिटन एग्जाम होगा, 80 मार्क्स का रिटन एग्जाम होगा। और 80 मार्क्स का जो एग्जाम होगा वो उसमें एक पेपर होगा 3 आवर्स का। मतलब आपको class 11th में 80 मार्क्स का रिटन एग्जाम होगा। ये दोनों मिलके 80 मार्क्स कवर करेंगे और 20 मार्क्स का आपको प्रोजेक्ट वर्क रहेगा। तो कुल मिला के आपका पेपर account का कितने मार्क्स का हुआ? 100 मार्क्स का। ठीक है, 80 मार्क्स का रिटन एग्जाम 3 आवर्स का और 20 मार्क्स का प्रोजेक्ट वर्क। जो रिटन एग्जाम होगा उसको दो पार्ट बांटा गया है, part A and part B. Part A financial accounting first, financial accounting second, part B. Financial accounting first जो है बच्चे, इससे आपको थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क से जो क्वेश्चन आएगा वो 12 मार्क्स का रहेगा। अकाउंटिंग प्रोसेस से जो आएगा वो 44 मार्क्स का रहेगा। और फाइनेंशियल अकाउंटिंग सेकंड जो है, इसमें financial accounting of sole proprietorship है। सोल प्रोप्राइटरशिप के बारे में हमें पढ़ना है कि सोल प्रोप्राइटर्स जो होते हैं वो अपने फाइनल account को कैसे प्रिपेयर करते हैं, उससे 24 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, जिसमें आपको फाइनली पढ़ना है trading account, profit and loss account and balance sheet, ये पढ़ना है फाइनल account में। तो आपको समझ में आ गया होगा कि class 11th का जो अकाउंट्स का पेपर होगा वो 80 मार्क्स का रिटन एग्जाम जो कि 3 आवर्स का होगा और 20 मार्क्स आपके प्रोजेक्ट वर्क पे आपको मिलेंगे। ठीक है, अब डिस्कस करते हैं कि आपको 11th में कौन-कौन से चैप्टर पढ़ना है। देखो क्या होता है ना बच्चे, कुछ चैप्टर cbse किसी पर्टिकुलर सेशन में ऐड करता है तो किसी उसी सेशन में कोई चैप्टर डिलीट करता है। 24 और 25 के सेशन में जो हमारा प्रेजेंट सेशन है, इस सेशन में आपको अकाउंट्स में कौन-कौन से चैप्टर पढ़ना है इसके बारे में मैं आपको एक बार बता दूँ। आपका फर्स्ट चैप्टर रहेगा meaning, objective, scope and nature of accounting. Second chapter रहेगा बेसिक अकाउंटिंग टर्म। थर्ड रहेगा अकाउंटिंग प्रिंसिपल। फोर्थ चैप्टर आपका रहेगा process and basis of accounting. Fifth chapter रहेगा accounting standard. Sixth accounting equation. Seventh chapter आपका रहेगा double entry system. Eighth chapter रहेगा origin of transaction and source document of accountancy. In chapters में से कौन-कौन सा आपका थ्योरी चैप्टर है, कौन-कौन सा न्यूमेरिकल चैप्टर है, वो मैं आपको बता दूँ कि थ्योरी चैप्टर में क्या-क्या रहेगा और न्यूमेरिकल चैप्टर में क्या-क्या रहेगा। ठीक है, तो पहला चैप्टर जो है आपका ये थ्योरी चैप्टर है। बेसिक अकाउंटिंग टर्म ये भी आपका थ्योरी चैप्टर है। अकाउंटिंग प्रिंसिपल ये भी आपका थ्योरी चैप्टर है। Process and basis of accounting this is also theory chapter. Accounting standard भी आपका बच्चे थ्योरी चैप्टर है। अकाउंटिंग इक्वेशन न्यूमेरिकल चैप्टर है। डबल एंट्री सिस्टम थ्योरी है, इसमें पढ़ेंगे डेबिट क्रेडिट का रूल क्या होता है। Origin of transaction and source document ये भी आपका थ्योरी चैप्टर है। ठीक है, आप अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो यहां तक का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिए, यहां तक आपने स्क्रीनशॉट ले लिया। ओके, अब मैं आपको आगे का बता दूँ। देखिए नेक्स्ट चैप्टर नंबर 9 जो है आपका books of original entry, that is journal. Journal जो होता है बच्चे वो बेस चैप्टर होता है पूरे ACCOUNTANCY में। मतलब कहते हैं ना कि आपको जर्नल समझ में आ गया तो आपको पूरा account समझ में आ जाएगा। तो जर्नल जो है ये न्यूमेरिकल चैप्टर है।
और आप जर्नल को अच्छे से पढ़िएगा। अगर सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है, वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर, तो जर्नल है। जर्नल अगर आपको आएगा तो पूरा अकाउंट्स इजी लगेगा, चाहे इलेवेंथ हो, चाहे ट्वेल्थ हो, चाहे ग्रेजुएशन हो, चाहे एमबीए हो, चाहे मास्टर्स हो, एमकॉम हो या सीए हो, पूरे कॉमर्स में जर्नल बेस्ड चैप्टर है आपका। अकाउंटिंग फॉर जीएसटी, ये भी आपका न्यूमेरिकल चैप्टर है। Books of original entry, cash book भी आपका न्यूमेरिकल चैप्टर है बच्चे। Books of original entry, subsidiary book भी न्यूमेरिकल चैप्टर है आपका। लेजर भी आपका न्यूमेरिकल चैप्टर है। लेजर जो बनता है वो जर्नल और सब्सिडरी बुक के हेल्प से बनता है। ट्रायल बैलेंस लेजर के एक्यूरेसी के लिए बनाते हैं, ये भी आपका न्यूमेरिकल चैप्टर है। Bank reconciliation statement numerical chapter है। कैश बुक और पासबुक के बैलेंस में जब डिफरेंस अराइज होता है तो उसको दूर करने के लिए हम बनाते हैं बैंक रिकॉन्सिलेशन स्टेटमेंट। डेप्रीसिएशन भी आपका न्यूमेरिकल चैप्टर है। ऑन एन एवरेज आपके जो हाफ ईयरली एग्जाम होंगे वहां तक का syllabus मोस्टली कुछ स्कूलों में बैंक रिकॉन्सिलेशन स्टेटमेंट तक होता है और कुछ स्कूलों में डेप्रीसिएशन तक होता है। ठीक है, हाफ ईयरली एग्जाम में कुछ स्कूलों में 15 चैप्टर तक आता है, कुछ स्कूलों में 16 तक आता है। तो आप देख लीजिएगा आपके स्कूल के syllabus में कहां तक आ रहा है, और आप मुझे ये भी कमेंट में बताइएगा कि आपके स्कूल में हाफ ईयरली एग्जाम कब से है। नेक्स्ट चैप्टर आपका है बच्चे प्रोविजन एंड रिजर्व, ये आपका थ्योरी चैप्टर है। रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर, ये जर्नल एंट्री है जो कि न्यूमेरिकल चैप्टर है। कैपिटल एंड रिवेन्यू, ये भी आपका बच्चे थ्योरी चैप्टर है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये आपका न्यूमेरिकल चैप्टर है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है बच्चे वो आपका न्यूमेरिकल चैप्टर है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट विथ एडजस्टमेंट बच्चे ये भी आपका न्यूमेरिकल चैप्टर है। और accounts from incomplete records, this is also numerical chapter. ठीक है, तो मैंने आपको पूरे 22 चैप्टर्स के बारे में बता दिया कि अकाउंट्स में क्या-क्या पढ़ना है। एक बार आप फिर से देख लीजिए, और अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिएगा। देखिए 1 टू 8 चैप्टर में कौन सा थ्योरी चैप्टर है, कौन सा न्यूमेरिकल है। शुरुआत का 5 चैप्टर थ्योरी है, फिर एक न्यूमेरिकल है, फिर 2 चैप्टर थ्योरी है।
इसके बाद नाइन टू सिक्सटीन में सभी चैप्टर्स न्यूमेरिकल हैं और उसके बाद सेवेंटी टू ट्वेंटी टू में दो चैप्टर थ्योरी हैं, बाकी सभी न्यूमेरिकल हैं। तो आपको ऑन एन एवरेज मैंने बता दिया कि अकाउंट्स में ये सभी चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं, ठीक है, जिसमें आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट लास्ट में बहुत अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि क्लास ट्वेल्थ में जब आप जाएंगे तो ट्वेल्थ में आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जैसे यहाँ पे था सोल प्रोप्राइटरशिप का, ट्वेल्थ में रहेगा पार्टनरशिप का, ठीक ना, तो अच्छे से पढ़िएगा। और आपको मैं ये भी बता दूं कि हमारे Goodwill Educare में ऑफलाइन क्लासेस class 11th और ट्वेल्थ के लिए स्टार्ट हो चुका है और न्यू बैच अभी अवेलेबल है। आप जो भी बच्चे हमारे ऑफलाइन सेंटर में ज्वाइन करना चाहते हैं Goodwill Educare के, तो आप हमारे गिवन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, eight six seven six zero eight zero eight five eight पे आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Goodwill Educare का एड्रेस लोकेशन के लिए आप गूगल मैप पे लिखिए Goodwill Educare, आपको एड्रेस आ जाएगा। लंका वाराणसी, लंका पे लंका थाना के जस्ट बगल वाला बिल्डिंग पे है। जैसे आप रविदास गेट पे आएंगे तो रविदास गेट के अंदर एंट्री लेंगे, 100 मीटर बाद लेफ्ट में लंका थाना है, थाना के जस्ट बगल में Goodwill Educare है, ऑफलाइन सेंटर, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि Goodwill Educare में ऑफलाइन में कौन-कौन सा कोर्स अवेलेबल है, Goodwill Educare में ऑफलाइन में कौन-कौन सा कोर्स अवेलेबल है, इसकी भी जानकारी आपको मैं प्रोवाइड कर देता हूं। तो बच्चे Goodwill Educare में ऑफलाइन में आपको 11th एंड 12th commerce के क्लास 11th एंड 12th का कॉमर्स का बैच अवेलेबल है। सीयूटी में बीकॉम एंड एमकॉम एंट्रेंस का कोर्सेस होता है and BCom first second third year का सेमेस्टर्स का रेगुलर क्लासेस होता है, सभी सब्जेक्ट के लिए अवेलेबल है। कोई भी बच्चे Goodwill Educare के ऑफलाइन सेंटर में ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप गूगल मैप पे लिखिए Goodwill Educare, आपको एड्रेस आएगा B thirty slash seventy four Ravidas gate beside Lanka थाना वाराणसी, मतलब लंका पे लंका थाना के जस्ट बगल में Goodwill Educare का ऑफलाइन सेंटर है। आप हमारे गिवन नंबर पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं eight six seven six zero eight zero eight five eight या seven seven four three zero four five five four two पे आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं एडमिशन के रिगार्डिंग। आपको मैं बता दूं कि इस चैनल के माध्यम से, Goodwill Educare के यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको सभी कंटेंट फ्री में अवेलेबल रहेगा, सभी टॉपिक का लेक्चर्स अवेलेबल रहेगा। आपके सीनियर्स ने भी इसी चैनल के माध्यम से आप, आ, वो इलेवेंथ पढ़े हैं, ट्वेल्थ पढ़ रहे हैं और सीयूटी भी निकालते हैं। तो जो भी बच्चे, आ, चैनल पे नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबा ले, जिससे कि वीडियो अपलोड होते ही पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। और चैनल को अधिक से अधिक शेयर करिए कि Goodwill Educare एक प्योर commerce Coaching है और वाराणसी में लंका पे हमारा ऑफलाइन सेंटर है। आपको हम सभी कंटेंट अवेलेबल करवाएंगे, तो चैनल को अधिक से अधिक शेयर करके अपना सपोर्ट और प्यार Goodwill Educare को दे। Thank you बच्चे।